हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए आज एक और नई रेसिपी के साथ में वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की जो वीडियो है आपको तब काम आएगी जब आपको एकदम झटपट lunch thali बनाकर तैयार करनी होगी या फिर घर में गेस्ट आए और एकदम प्लेन खाना उनके लिए बनाना हो, तब आप ज़्यादा बिना परेशान हुए झटपट बनाकर तैयार कर लेंगी। मेरे बच्चे की भी आवाज़ सुनते जाइए साथ साथ में। और अब मैंने दाल चावल को अच्छे से धुलकर लगा दिया है कुकर में। और जब भी दाल लगाएं तो उसको 10 से 15 मिनट के लिए उबले हुए पानी में गला कर रख दें। इससे दाल एक तो बहुत जल्दी पक जाती है और साथ ही साथ दाल में जो भी केमिकल बन लगे हुए आते हैं वो भी बहुत अच्छे से निकल जाते हैं, इसकी स्मेल भी चली जाती है। कढ़ाई में तेल लिया, बारीक कटी हुई प्याज और हरी मिर्च डालकर गोल्डन ब्राउन होने तक भून लिया। थोड़ी सी प्याज और हरी मिर्च गोल्डन ब्राउन करी हुई मैंने एक कटोरी में अलग से निकाल ली थी, इसका उपयोग हम आगे करेंगे। अब इसमें भिंडी डाली और थोड़ा सा पकने के बाद में मैंने इसमें ड्राई पाउडर मसाले, हल्दी, धनिया, मिर्च, नमक डालकर अच्छे से मिला लिया। सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए दाल और चावल भी बनकर तैयार हो गए। अब यदि आपको आलू भी बनाने हैं तो आप चावलों के साथ में आलू छील कर डाल लें और हमारे साथ साथ में आलू भी उबल जाएंगे। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लिया, ये वही कढ़ाई है जिसमें मैंने सब्जी बनाई थी। अब थोड़ा सा लहसुन डाला, थोड़ी सी प्याज और डाली और टमाटर डालकर ड्राई पाउडर मसाले ऐड करे और जो प्याज बने मैंने सब्जी की बचाई हुई थी वो भी इसमें ऐड कर दी। हल्का सा पानी मिलाया, तेल रिलीज़ होने तक मसाले को चलाया, उसके बाद मैं दाल ऐड कर दी, थोड़ी सी धनिया डाली और ये लीजिए, ये सब बनाने में मुझे आधे घंटे से भी कम का समय लगा और हमारा पूरा खाना बनकर तैयार हो गया। ये लीजिए simple lunch thali बनकर तैयार है। दाल, चावल, सब्जी, रोटी, रायता और साथ में सलाद। तो आप भी इस तरह की thali जब भी आपको प्लेन खाना बनाना हो या फिर आपके घर में गेस्ट आए और वो प्लेन खाने की कहें तो आप इसे ज़रूर बनाएं। खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, साथ ही साथ झटपट बनकर तैयार भी हो जाती है। तो यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।